फाइनली दोस्तों, आज आप सबके लिए कक्षा 12वीं विषय राजनीतिक शास्त्र, जिसे इंग्लिश में पॉलिटिकल साइंस कहते हैं, यह पार्ट 1 है या चैप्टर 1 भी कह सकते हैं, जिसका नाम शीत युद्ध का दौर है, जिसमें आपको full explanation plus subjective plus MCQ कराया जाएगा, जो कि NCERT book पे आधारित है। अगर आपके पास NCERT book है तो आपको बहुत ही बेहतरीन तरीका से समझ में आएगा, क्योंकि अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं और NCERT book खोलते हैं और शुरू से पढ़ते हुए जाते हैं और आप हाईलाइटर खरीद लेते हैं तो आप बेहतरीन से बेहतरीन एग्जाम में नंबर ला सकते हैं, और नहीं खरीदेंगे तभी भी चलेगा। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। और एक बात और आपको बता दें मेरे दोस्त, अगर आप फुल एक्सप्लेनेशन किसी भी चैप्टर का अगर आप देख लेते हैं तो आपका सब्जेक्टिव प्लस MCQ complete हो जाएगा। अगर आप ये देख लेते हैं तो आपका ये दोनों कंप्लीट है। तो हम आपको ये सजेस्ट करेंगे कि आप इसे ना बहुत ही बारीकी से बहुत अच्छी तरीके से देखिए, ताकि आपका सब्जेक्टिव और MCQ complete हो जाए। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं और आपको जो भी चीज़ पढ़ाएंगे वह बहुत ही साधारण भाषा में समझाएंगे, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उससे पहले अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, थोड़ा सा हमें भी सपोर्ट कीजिए ताकि हम भी अच्छा से अच्छा कंटेंट देने में आपको सक्षम हो सके, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल जरूर कर लीजिए, ताकि जितने वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास जरूर जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे चैप्टर 1, ठीक है। चैप्टर 1 है जिसका नाम है शीत युद्ध का दौर, और यह शीत युद्ध का अर्थ क्या होता है इसके बारे में हम पहले बात करेंगे, ठीक है। देखिए, शीत युद्ध का अर्थ यह है कि जब दो देशों के बीच तनावपूर्ण स्थिति हो, ऐसा लगे कि ये लड़ाई होने वाला है, लेकिन वास्तव में कोई लड़ाई ना हो, उसे ही शीत युद्ध कहते हैं, ठीक है। आप समझिए मेरे दोस्त, आपको जो भी चीज़ बताएंगे वो आपको अपनी भाषा में नहीं समझते, अपना लैंग्वेज जो कि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। चलिए यहाँ पर समझिए क्या करा, दो देश थे, जैसे मान लीजिए दो घर है, एक घर यहाँ पर एक घर यहाँ पर है। क्या है, तनावपूर्ण स्थिति है, लड़ाई होने वाला है, लेकिन वास्तव में कोई लड़ाई ना हो। अब समझिएगा, यहाँ पर एक आपके घर है, एक दूसरे घर है, वहाँ से 4-5 लेडीज़ लेके लिए, वहाँ से 4-5 लेडीज़ लेके, ठीक है। और वहाँ से क्या हो रहा है, यहाँ से बोली कुछ निकल रहा है कि कुछ गाला गलौज हो रहा है या कुछ भी हो रहा है कि जबीने के लिए हो रहा है, फिर यहाँ से कुछ बोली निकल रहा है, ठीक है। लेकिन क्या हो रहा है, लड़ाई नहीं हो रहा है, वास्तव में कुछ तनावपूर्ण स्थिति है, कुछ बोला बोली हो रहा है, ठीक है। उससे ही हम क्या कहते हैं, शीत युद्ध कहते हैं, ठीक है। और यह जो शीत युद्ध है वह किसके किसके बीच में चला था, यह संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में चला था। जैसे हम कह सकते हैं USSR और USA, इसे अमेरिका कहा जाता है और इसे रसिया कहा जाता है, जो कि अभी वर्तमान में बहुत ही अच्छा पोजीशन पे है रसिया। और अभी तो खासकर लड़ाई भी चल रहा है, जो कि आपको पहले भी पता होगा, ठीक है। तो ये आपको बहुत ही अच्छा से समझ में आ गया होगा। चलिए देखिए, थोड़ा सा धीरे धीरे चलेंगे तो आपको बेहतरीन तरीका से समझ में आएगा, भले ही पार्ट 2 में कंप्लीट होगा बट अच्छा सा समझा के बताएंगे, ठीक है। चलिए इसके बात करते हैं कि शीत युद्ध का परिचय दीजिए। आपको कहा जाएगा कोल्ड वार का इंट्रोडक्शन देने के लिए, तो आप किस तरह से देंगे इसके बारे में समझिए। सन 1945 में दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हो गया। क्या हुआ? सन 1945 में दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हो गया। इस युद्ध में बड़े पैमाने पर जनहानि और धनहानि हुई थी। इस बड़े पैमाने का मतलब क्या होगा कि जनहानि और धनहानि, मतलब कि जब दूसरा विश्व युद्ध हुआ था उस समय बहुत ही पैसा हानि हुआ था, प्लस में जनता की जैसे मारे भी गए थे, बहुत लोग इसमें मारे भी गए थे, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा और समझते हैं। 1914 से लेकर 1918 के बीच पहले विश्व युद्ध ने विश्व को दहला दिया था। देखिए 1914 से लेकर 1918 तक एक प्रथम विश्व युद्ध हुआ था जिसमें पूरे विश्व को दहला दिया था। और उसके दहला देने के बाद क्या कि धमका कुछ डर गया था पूरा विश्व। और फिर जब 1939 से 1945 तक दूसरा विश्व युद्ध चला था, इससे भी भारी हुआ। मतलब कि जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उससे भी भारी क्या हुआ, ये दूसरा विश्व युद्ध था। और ये तीसरा विश्व युद्ध हो जाता जो कि 1945 से लेके 1991 तक चलता, तो ये विश्व को विनाश होना निश्चित था, लेकिन इसे टाला गया। तो इसे ही शीत युद्ध कहते हैं। चलिए आगे चलते आपको पता चलेगा, ठीक है। तो समझिए जब 1939 से लेकर 1945 में जो था एक मित्र राष्ट्र था, एक धुरी राष्ट्र था, ये दो राष्ट्रों था, जिसमें से मित्र राष्ट्रों में जो थी अगुवाई कर रहा था इसके तरफ से जो था वो हमारे अमेरिका थे और सोवियत संघ थे। वे दोनों जो थे 1939 से लेकर 1945 तक वो एकदम अच्छा से थे, दोस्त नहीं होता उस प्रकार से था। कब? 1939 से लेकर 1945 तक ही, जिसमें ब्रिटेन भी शामिल था, फ्रांस भी शामिल था। उसी तरफ दूसरे तरफ जो था 1945 में धुरी राष्ट्र था, और धुरी राष्ट्र की तरफ से जर्मनी थी, इटली थी, जापान थी के थे, ठीक है। ये तीनों के तीनों ताकतवर ही था और इसके तरफ भी ताकतवर ही था, मतलब जिधर देखिए उधर ही ताकतवर ही था। कब? 1939 से लेकर 1945 तक। और थोड़ा सा और आगे चलेगा तो और आपको बेहतरीन तरीका से समझ में आएगा, ठीक है। चलिए यहाँ हो गया। अब देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि शीत युद्ध की शुरुआत, मतलब जो start of cold war era, ये क्या है इसके बारे में समझते हैं कि शुरुआत कैसे हुई और ये कैसे नहीं होना चाहिए था, इसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। देखिए दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति से ही शीत युद्ध की शुरुआत हुई। अगर दूसरे विश्व युद्ध नहीं समाप्त होती तो ये शीत युद्ध नहीं स्टार्ट होती, ठीक है, ये समझिए। अगस्त 1945 में अमेरिका ने जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराया और जापान को घुटने टेकने पड़े। तब दूसरे विश्व युद्ध के समाप्त हुई। शीत युद्ध 1945 से 1991 तक चला था। समझिए आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या है, अमेरिका और सोवियत संघ मतलब 1939 से लेकर 1945 में साथ था, और यहाँ पर जो जर्मनी था वह धुरी राष्ट्र में, और यहाँ पर जो अमेरिका है वह क्या किया, जापान पे 2 बम गिरा दिया। जैसे देखिए यहाँ पर बम का नाम क्या क्या दिया हुआ है, 2 बम गिरा दिया, एक हिरोशिमा एक नागासाकी, जो कि लिटिल बॉय और फैटमैन था। ये कब कब गिराया गया था ये आपके 1 मार्क्स का पूछा जा सकता है आपके बोर्ड एग्जाम में, कोई भी हो और किसी भी बोर्ड एग्जाम से है, आप चाहे बिहार बोर्ड से हैं या यूपी बोर्ड से हैं, झारखंड बोर्ड से हैं या सीबीएसई बोर्ड से, आप किसी से भी बोर्ड से भी है, जहां पर एनसीईआरटी बुक चलता है उसके लिए यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखते रहिए, आपको बहुत ही मजा आएगा, आप देखिएगा तभी समझ में आएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर बात करते हैं हिरोशिमा पर। तो 6 अगस्त 1945 को एक बम गिराया गया था जिसे लिटिल बॉय कहते थे। यहाँ पर ज़्यादा थोड़ा सा प्रभाव नहीं पड़ा। फिर इसके बाद क्या किया, नागासाकी एक जगह है जहाँ पर 9 अगस्त 1945 को बम गिराया गया, जो कि फैटमैन नाम का बम था, ठीक है। आप समझिए जहाँ पर एक दिन 3 दिन के वेट करने पर बम गिरा दिया जाता है और वहाँ के पूरा जो जनता है वह विनाश हो जाएगा। उस जगह मान लीजिए अगर भारत पे गिरा दिया जाए, मतलब वहाँ का जो एरिया है वह बहुत ही ख़राब हो जाएगा। लेकिन आज के जब समय में, अभी प्रेजेंट में अभी जो चल रहा है उस समय अभी जापान बहुत ही डेवलपमेंट है, मतलब बहुत विकसित है कह सकते हैं। अगर बम गिराने के बाद भी इतना विकसित है। अभी समझिए भारत में अभी 5G launch ही हुआ है, ठीक है, और जापान में अभी 7G चल रहा है, ठीक है। समझ सकते हैं कितना विकसित अभी आगे जा रहा है जापान, ठीक है। इतना हम कह सकते हैं कि यहाँ पर बम गिरने के बाद भी वह अभी भी बहुत ही संभल के चल रहा है और आगे भी बहुत निकल गया। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे चलते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म है जो कि 1 से 2 मार्क्स का, 2 से 3 मार्क्स आ सकता है, तो 1 या 2 मान लीजिए आ सकता है। इंपॉर्टेंट टर्म जिसे महत्वपूर्ण शब्द बोलते हैं। प्रथम विश्व युद्ध जो चला था 1914 से लेकर 1918 तक चला था, जो कि थोड़ा मरा दहला दिया था पूरा विश्व को। जब दूसरा विश्व युद्ध चला था 1939 से लेकर 1945 तक, तो यह सबसे भारी युद्ध था। अगर शीत युद्ध अगर हो जाता 1939 से लेकर 1991 तक, तो ये बहुत ही भयानक हो जाता, तो पूरा विश्व को विनाश की घड़ी आ जाता। लेकिन क्या किया गया, इसे रोका गया, इसे टाला गया। लेकिन ये दोनों तो समाप्त हो गया, इसे टालना जरूरी माना गया सभी के सभी देश ने, ठीक है। तो ये आपको ये इंपॉर्टेंट यही पढ़ेंगे, आगे चलते रहिए। अब समझिए, अब कहा जा सकता है कि 1945 में बोले सर कि 1945 में तो द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो गया था, उस समय सोवियत संघ और अमेरिका दोनों साथ में था। लेकिन उसके बाद जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो गया तो दोनों देशों में से एक देश चाहता था कि हम शक्तिशाली बने, तो वो चाहता था हम शक्तिशाली बने। तो इसके बारे में समझिए, दो महाशक्तियों का उदय हुआ। दो महाशक्ति का उदय कैसे मत समझिए, तो यूएसएसआर और यूएसए जिसे सोवियत संघ कहते और एक अमेरिका था, ठीक है। चलिए, दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति होने के कुछ समय बाद ही दो महाशक्तियों के बीच टकराव था, जो परस्पर घृणा, संदेह व द्वेष के भावों से प्रभावित था। यह घृणा संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ के बीच था। आप समझिएगा मेरे दोस्त, क्या हुआ, 1945 से लेके 1945 में दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हो गया। ये आपको पहले भी पता हो, याद रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। ये समाप्त हो गया। अब जो था दो महाशक्तिशाली था, एक सोवियत संघ था, यहाँ पर देख सकते हैं, एक अमेरिका था, ठीक है। तो ये दोनों देश था, इसमें से एक देश चाहता था कि हम शक्तिशाली बने, तो एक देश कहता था कि हम शक्तिशाली बने। तो दोनों देशों में क्या हुआ, घृणा पैदा होने लगा कि ये जो बोला है अमेरिका इसका घृणा करने लगा और सोवियत संघ अमेरिका का घृणा करने लगा, संदेह करने लगा, द्वेष करने लगा। तो इसी से क्या हुआ, ये स्थिति स्टार्ट होना, आगे बढ़ना, धीरे धीरे चलना स्टार्ट हो गया, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, इसके बारे में आपको और इंटरेस्टिंग लग रहा होगा। अगर इंटरेस्टिंग लग रहा है, पढ़ने में मज़ा आ रहा है, तो आप हमें क्या कीजिए, एक लाइक करके हमें सपोर्ट कीजिए। बहुत ही मेहनत से आप सबको लिख के लाते हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से कंटेंट देते हैं जो कि आपकी अपनी लैंग्वेज में देते हैं, आपको समझ में बहुत ही अच्छा आ रहा होगा, ठीक है। तो हमें सपोर्ट कीजिए ज़रूर आप सब, ठीक है। इन दोनों देशों के बीच तनावपूर्ण स्थिति था, लेकिन तीसरा विश्व युद्ध की संभावना नहीं थी। देखिए ये जो दो देश थे, आपको पता है कि यूएसएस, देखिए हम ऐसे नाम दे देंगे कोई दिक्कत नहीं ना है, यूएसए और यूएसआर, ठीक है। ये दोनों देशों के बीच जो था वह तनावपूर्ण स्थिति होना स्टार्ट हो गया, लेकिन तीसरे विश्व युद्ध की संभावना नहीं थी कि हाँ भाई अब तीसरा विश्व युद्ध नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये पूरा देश विनाश हो जाएगा, ठीक है। इसमें शस्त्र का उपयोग नहीं किया गया। क्या किया, शस्त्र मतलब कि तलवार उलवार जो है, बम उम कुछ भी का उपयोग नहीं किया गया। लेकिन कूटनीति की ये क्या होता है कि देखे होंगे आप गांव में कभी ना कभी मतलब एक जगह झगड़ा हो गया तो फुसार फुसर होते हैं, ठीक है। बात को इधर से इधर फैलाना यही कूटनीति कहलाता है कि सो यूएसए का बात इधर फैलाना, यूएसआर का, और यूएसआर का यहाँ पर फैलाना, तो ये क्या कहलाता है, कूटनीतिक कहलाता है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। चलिए इसी के बीच मतलब दोनों देशों के बीच कुछ न कुछ चुनौती आई, जिसमें क्यूबा मिसाइल संकट था, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो समझिए ये क्या है, क्यूबा अमेरिका के तट से लगा हुआ था। समझिएगा ये जो क्यूबा जगह है एक, वह क्या था, अमेरिका से लगा हुआ था, एक छोटा सा द्वीपीय देश था, एक छोटा सा देश था जो कि क्यूबा। अगर मैप होता तो अब आपको मैप हम दिखा देते, बट नहीं लगाए हैं, कोई बात नहीं, आपको समझ में आ जाएगा तभी। क्यूबा का जुड़ाव सोवियत संघ से था। देखिए अब जो ये क्यूबा है उसका जुड़ाव किससे था, सोवियत संघ से था, लेकिन नज़दीक किससे पड़ता था, अमेरिका से पड़ता था। सोवियत संघ के नेता निकिता क्रुश्चेव ने क्यूबा को रूस के सैनिक अड्डे के रूप में बदलने का फैसला किया। देखिए अब यहाँ पर मेरे दोस्त आपको समझ में, मेरी बातों से अच्छा समझ में आ गया, ठीक है।
देखिए यहाँ पर अमेरिका है, यहाँ पर क्यूबा है, यहाँ पर कौन है, ये हो गया USSR होता है और USA, ठीक है, ये क्यूबा है। अब देखिए यहाँ पर तो अमेरिका के नज़दीक है, सोवियत संघ के तो नहीं ना नज़दीक है, तो ये क्या किया यहाँ के जो राजा थे या कुछ भी कर सकते हैं, तो यहाँ पर क्या किया, अपना सैनिक तैनात करना स्टार्ट कर दिया। जैसे कि सैनिक अड्डा दिया हुआ वो अपना तैयार करना स्टार्ट कर दिया, कहाँ पर, क्यूबा में। तो फिर 1962 में क्या किया, क्रुश्चेव ने क्यूबा में परमाणु मिसाइलें तैनात कर दी, अमेरिका के पास तैनात कर दी, जिससे अमेरिका नज़दीकी के निशाने पर आ गया। अब समझिए, जहाँ पर ये अमेरिका है, यहाँ पर क्यूबा है और यहाँ पर क्या है, ये हमारे सोवियत संघ है। तो ये नज़दीकी में आ गया कि नहीं आ गया, और ये ऐसा रहता तो बहुत दूर पड़ जाता है, तो ये नज़दीक में आ गया। और इसकी जो क्यूबा में सोवियत संघ के द्वारा परमाणु हथियार तैनात करने की भनक अमेरिका के 3 हफ्ते बाद लगी। आप सोच सकते हैं 3 हफ्ता मतलब 1 मंथ बाद लगी अमेरिका को कि हाँ, कि मेरे नज़दीक बगल में ही सोवियत संघ ने क्या किया, सैनिक को लगा दिया हुआ, ठीक है। और सैनिक कहा जाए तो हमें सोवियत संघ के पास बहुत ही सैनिक था उस समय भी, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ रहा है ना मेरे दोस्त? अगर समझ में आ रहा है तो प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों की एक बार जम के शेयर जरूर कीजिएगा। अगर वीडियो समझ में आ रहा होगा तो, नहीं समझ में आ रहा तो डिसलाइक करके जाइएगा, ताकि हमको भी समझ में आए कि मेरा जो कंटेंट है वो बहुत ही बकवास है या अच्छा है। इसके बारे में आप सब कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, बहुत ही मेहनत से बनाया आप सबके लिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिए, अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी कुछ गलत करने से हिचकिचा रहे थे। देखिए अमेरिका के जो राष्ट्रपति थे जॉन एफ केनेडी, वो कुछ गलत करने से हिचकिचा रहे थे। अमेरिका आदेश दिया कि सोवियत संघ के जहाज़ों को रोका जाए। अमेरिका आदेश दिया कि अब आगे बढ़ा ना, कौन कहा? <clears throat> America. किसको? सोवियत संघ को बोला कि अगर अब इससे आगे जहाज नहीं बढ़ना चाहिए, नहीं तो कुछ गलत हो सकता है, तीसरा विश्व युद्ध हो सकता है, ठीक है। तो ये कौन बोला? तो ये हमारे अमेरिका बोले, जो कि आपको पहले बताया कि क्यूबा मिसाइल संकट आगो में आ गया था, तो इससे निश्चित है कि अमेरिका विनाश हो जाता और सोवियत संघ उजागर हो जाता, ठीक है। तो ये तीसरा विश्व युद्ध की संभावना, इसे ही क्यूबा मिसाइल संकट कहते हैं। ये आपके लिए हम बहुत अच्छी तरह से समझाएं और यह आपको हम कहते कि आपको ऐसा तो समझा पाएगा बहुत, लेकिन आप हमें जरूर बताइए कि आपको समझ में कैसा आ रहा है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं कि शीत युद्ध के उदय के कारण क्या थे, शीत युद्ध उदय कैसे हुआ, इन सब के कारण की हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिए, शीत युद्ध उदय होने में दो महाशक्तियों का हाथ था। शीत युद्ध जो उदय हुआ इसमें दो महाशक्तियों का हाथ था और दोनों देशों में एक से एक में से एक देश शक्तिशाली बनना चाहता था, इससे मुख्य कारण इस प्रकार है। देखिए आप समझिए, यहाँ पर दो देश था, USSR और USA, ठीक है, दोनों महाशक्ति का उदय का कारण बता रहे हैं। यहाँ पर देखिए ये अमेरिका हो गया, ये रसिया मान लीजिए <clears throat> फिलहाल के लिए, ठीक है। तो ये जो रसिया का ये करा था, सोवियत संघ करा था कि हम शक्तिशाली बनेंगे, तो ये बोलता था कि हम शक्तिशाली बनेंगे, तो दोनों में टकराव हो जाएगा। अब मान लीजिए आपके बड़े भाई है और एक आप है, ठीक है, दोनों बड़े भाई भाई है, ठीक है, और क्या कीजिएगा, एक ज़मीन के लिए कहेगा कि मेरा ज़मीन होना चाहिए और छोटा भाई के नहीं दीजिएगा, तो क्या होगा, इसमें थोड़ा सा कट्टरपंथी हो सकता है, इसमें बोलचाल हो सकता है। तो यही कुछ कारण है जो कि देख सकते हैं। कट्टरपंथी मत, सोवियत संघ का उत्तरदायी होना। देखिए सोवियत संघ कहता था इसके अमेरिका की तरफ से ये सब था, ठीक है, तो अमेरिका को बोलता था, कट्टरपंथी था। याल्टा समझौता का निरादर कौन बोलता था? सोवियत संघ बोलता था, किसके तरफ से? अमेरिका के, ठीक है, घृणा करता था। ईरान में रूसी सेना का जमावार, बर्लिन की नाकेबंदी, ये क्या था, कौन? तो ये हमारे अमेरिका क्या था, जो कि ये आप समझ सकते हैं। अमेरिका विरोध प्रचार, और ये जो सोवियत संघ था वो अमेरिका का विरोध करता था, बर्लिन दीवार के भी नाकेबंदी के इसके बारे में विरोध करता था कौन? तो ये हमारे सोवियत संघ करता था, ठीक है। तो इसके बारे में भी आपको समझ में आ रहा होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। चलिए अब आपके सामने आता है कि संशोधनवादी मत, अमेरिका का उत्तरदायी। देखिए सबसे पहले किसके बारे में समझे, तो ये हम समझेंगे सोवियत संघ के बारे में समझे, तो थोड़ा सा इसके बारे में समझ गए। और अमेरिका के बारे में प्रचार क्या था, समाजवादी व्यवस्था का विरोध, जो ये था, कौन था, ये हमारे सोवियत संघ क्या था, समाजवादी का प्रचार करते थे, लेकिन ये जो था अमेरिका समाजवादी का विरोध करते थे। पूर्वी यूरोप में सोवियत विस्तार का विरोध, मतलब सोवियत संघ का विस्तार के जो था उसका विरोध करता था, सोवियत विरोधी प्रचार करता था कौन? तो ये हमारे अमेरिका। तो ये समझ सकते हैं दोनों देश के बीच में कट्टरपंथी स्टार्ट हो गया कब? जब चाहता था कि हम शक्तिशाली बने तो हम शक्तिशाली बने तब, ठीक है, ये आपके समझ में हो गया। अब यहाँ से देखिए शीत युद्ध के दायरे, शीत युद्ध के दायरे क्या क्या है उन सब के बारे में हम समझते बताते हैं, ठीक है। तो देखिए शीत युद्ध के दायरे में बताते areas of the cold war. शीत युद्ध के दौरान अनेक संकट सामने आई जिन्हें हम शीत युद्ध के दायरे के नाम से भी जानते हैं। शीत युद्ध के दौरान प्रमुख संकट निम्नलिखित हैं जो कि इस प्रकार है। देखिए जब शीत युद्ध हुआ तो उस समय ना अनेक देश थे और उन सभी को अनेक संकट मिले, सभी को शीत युद्ध में बहुत, जैसे दो देश था उन सभी को बहुत ही संकट भी झेलना पड़ा, और इसमें से जो कि इस प्रकार है, हम आगे बात करते हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले जो बात आती है आपकी कोरिया का संकट है जो कि 1950 से लेकर 1953 तक चला था। बर्लिन का संकट जो है कि 1958 से लेकर 1962 तक चला था। कांगो का संकट है जो कि 1960 में, क्यूबा मिसाइल संकट जो कि 1962 में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है क्यूबा मिसाइल संकट कब हुआ था, तो 1962 पर दिएगा तो आपको एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए इन सभी संकट से लग रहा था कि तृतीय विश्व युद्ध हो सकता था, लेकिन उसे टाल दिया गया था। मतलब कि इतना जो था इन सब से लग रहा था कि हाँ तृतीय विश्व युद्ध जो है हो सकता था, लेकिन इसे क्या किया गया, टाल दिया गया था। तो इतने तक हम करते कंप्लीट। और अब हम जो बात करेंगे पार्ट 2 में मेरे दोस्त, और आपको कितना अच्छा लगा है ये आप हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपको PDF चाहिए, अगर 12th class का ऑल नोट्स चाहिए, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव पूरा चीज़ चाहिए, टोटल चाहिए, तो आप हमें इस नंबर पे एक बार कांटेक्ट जरूर कीजिएगा, तो आपको जरूर मिलेगा, ठीक है। तो ये सब है जो हम बाद में कल पढ़ेंगे, कल आपको बहुत ही अच्छे से ये पूरा पूरा कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो कल आप मिलिएगा, ठीक है। उससे पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल जरूर कर लीजिएगा और लाइक अभी जरूर कर दीजिएगा ताकि हमें मोटिवेशन जरूर मिले। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि पार्ट 2 चाहिए कि नहीं चाहिए, ये आप हमें ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले पार्ट 2 में, उसके लिए आप ज़रूर हमें सपोर्ट करेंगे। Bye bye.